पूडमदह पूडमिदं पूणात पूडमुदच्यते उनस्य पूडमादाय पूडमिवावशिष्यते ओं शांती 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 शंकरं शंकराचार्यं केशवंबाद रायनं सूत्र भाष्य गृतव वन्दे वगवंतव पुनापुना इश्वरो गुरुरात्मेती मूर्ति भेद विभागिने व्योमवद व्याप्त देहाय दक्षिना मूर्त ये नमा ओम शांती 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 वेदांत के प्रक्रण ग्रंट विवेक चूड़ा मड़ी पर हम लोग मिजार कर रहे हैं इसका स्लोक नंबर दो से संसट पुरा हो चुका था तो यहां ब्रह्मनिष्ठा का फल ब्रह्मनिष्ठा का जगत निष्ठा का क्या फल है जगत में निष्ठा है सांसारिक पदार्थों में मोह है सांसारिक प्रवृत्ती करते हैं नाना प्रकार के कुछ चडिक सुक चडिक दुख एसा जगत निष्ठा का फल है ब्रह्म निष्ठा का फल क्या है जीवन मुक्ती का अनुभव। इस बात को पिछले स्लोक में ही गुद्धव की अगुहायाम सदसद विलक्षणम। गुद्धी रूपी जो गुहा है उसमें जो सदसद दोनों से विलक्षण। ब्रह्म है सत्य है अधिती है। तुस ब्रह्म रूप से जो उस गुहा में स्थित हो गया अनि ब्रह्म रूपता का जिसने अनुभव कर लिया उनन तस्यांग गुहा प्रवेशा है सिस्य उसका दुबारा फिर गुहा में प्रवेश नहीं होता। जन्म मरन चक्कर में नहीं जात जाता हूँ। सूल सुक्ष में शरीर जो श्लोक नंबर दूसरा विवेख चूड़ा मड़ी का जो दूसरे नंबर का श्लोक विती स्लोक था। उसी में पूरा जो बताये थे मुक्ति जन्तु नाम जर्म दुर्लम मतव श्लोक में क्रम से सब दिखा दिये थे। किससे बढ़कर की इससे बढ़कर की मनुषे प्राणियों में मनुषे का जन्म दूरलम मनुषे के जन्म की अपक्षा पुरुस का जन्म पुरुस के जन्म की अपक्षा ब्राम्मण का सरीर। उसकी अपक्षा जो है गैदिक धर्म मार्ग में परायड ब्राम्मण इसके बाद आया था आत्मा नात्म विवेचनम। आत्मा और अनात्मा का विवेख होगा तभी विविरक्ति होगी। बिना बैरागे के स्वरूप का अनुभव हो नहीं सकता। इसलिए आत्मा अनात्मा का विवेचन यह और दुरलब है। इसके अनंतर स्वनुभवात सुष अच्छी तरह से अनुभव अच्छी तरह अपरोग्ष रूप से और सुन के रख्य हो वह अनुभव उसको सु अनुभव नहीं कहा जाए तो यहां तक के ग्रंथ के द्वारा आत्मा और अनात्मा का विवेचन और अपरोग्ष ज्ञान उसके माध्यम से जीवन मुक्ती सुक उपकान हो होता है यह तो बता दिया गए तेतत प्रदर्शितम इन सब चीजों को प्रदर्शित कर दिया गया दिखा दिया गया जो की ग्रंथ दुती स्लोक उप्तम ग्रंथ के दूसरे ही स्लोक में वहां शुरुवात किये थे संचेप में वहां पर बताए थे अब उसके बाद स्वनुभवं के बाद आब उस दुती स्लोक में देखेंगे तो आता है ब्रह्मात्मना संस्थिति ही अपरोक्ष ज्यान हो करके उपाधी से अपने आपको अलग करके ब्रह्मरूप से स्थित हो गया तो ब्रह्मात्मना संस्थिति आगे बताया गया है ब्रह्मात्मना स स्थितिर मुक्ति, यही है मुक्ति, मुक्ति क्या है, मुक्ति है ब्रह्म रूप से स्थित हो जाना, वही मुक्ति है, इती इमाम अर्थम सूत्रितम, इसी अर्थ को सूत्रित किया गया, सूत्र रूप से वहां तो केवल सब्दे से बता दिये थे, पिर यहां सूत्रन कर दिया आरम करे ज्याते इती, त्याँ पे ब्रह्मा रूप से स्थित हो जाएगा, किस प्रकार से वह ब्रह्मा रूप आनंद रूपता का निरतिसे आनंद रूपता का लुभो करेगा, उस सुख की प्राप्ती का प्रकार दिखा रहे, स्लोक नंबर 268, पेज नंबर 160 देखिए, इस तरह से बोलना रहता है पहले चार अच्छर फिर शाख्छर फिर साथ अच्छर ग्याते वस्तुन नपिवलवती वासना ना दिरेशा करता भोगता प्याहमे तिद्रढा या से संसा रहे तु प्रत्यक द्रिष्ट्यात मनि निवसता सापने या प्रयतनात देखे ज्याते वस्तुनी एक ही तो वस्तु है संसार में वस्तु यानि कोई जड़ पदार्थ नहीं लेना क्योंकि वस्तु नहीं हो करके वस्तवा भास है पूरू में बताया जा चुका है वस्तु तो एक ही परमात्मा ही है उस परमात्मा वस्तु क्यों बोलते है क्योंकि वसती सरवत रेती वस्तु जो सभी जगा निवास करता है इसलिए वस्तु हो गया जब जगह रहता है तो ज्याते वस्तुनी उस वस्तु परमात्मा के जान लेने पर भी वस्तुनी अपी अपी यानि भी जान लेने पर भी जो अनादी कालिन वासना है अनादी कालिने विशयों के भोग का अभ्यास इतना अभ्यास द्रिड हो गया है जैसे कोई आदमी बहुत गरीब हो जिवन परियंद गरीवी का नुभू किया एक आएक उसको कहीं राजा बना दो उसको तो विश्वासी नहीं होता है कि मैं राजा हो गया हूँ उबरोसागल हो सकता है यो लोग मजाग कर रहे हो उसको विश्वासी नहीं होता ऐसे ही परमात्मा का साक्षातकार तो हो गया लेकिन जगत के संसकार बड़े द्रिड है बहुत द्रिड संसकार है इसलिए वासना जो बलवती वासना अनादी रेशा है जो अनादी काली ना बलवती वासना है संसकार मैं मनुष्य हूँ, मैं जीव हूँ, मैं यह हूँ तिस तरह से अपने आपको जीव मानता है संसारी मानता है बद्ध मानता है विशयों में ही मन जो है जाते रहता है ति अनादी कालीना जो वासना है उससे आपको करता भोकता प्यहम मैं करता भोकता भी हूँ करता भोकता हूँ इतनी दृढ़ं़ा ऐसी एकदम दृढ़वासना है, फिस दृढ़वासना से व्यक्ति का मन फिर विशयों में जाते रहता है, इसलिए बारमबार निदिध्यासन करना पड़ता है, जो विपरीत भावना इतनी दृढ़ है कि तत्व को जान लिया, तो भी विपरीत भावना विशयों में मन को ले जाएगी, मैं मनुस्य हूँ, ऐसा मानने को मजबूर कर देती है, तो देखो यह धिड़ भावना है अनादी कालिनी वासना, यह संसकारेग मैं करता हूँ, मैं भोगता हूँ, यह अश्य संसार हेतू, जो इस जीव का संसरन का हेतू है, इसी वासना की व वापीस परन भावं त्यजंत यंत्य कलेवरं, तंक्तमे बयति कवंते सदा तद भाव भावित, यह जीवन परियंद जिस चीज का अब अभ्यास की हो, मरन काल में वही तो अनभौ आएगा, कोई सोचे के हम जीवन परियंद भले विशय सेवन की यह मरन काल में, भगवान क स्मरण करेंगे एक बिल्कुल असंभव बात है जीवन परियाद जो चिंतन किया जिसका अभ्यास ज्यादा है वही जो है स्मरण मरण काल में आता है और मरण काल में जिस चीज का स्मरण करते हुए शरीर छोड़ेगा त्रिर जलायुका न्याय प्रसिद्ध है जैसे जोक जो है आगे बढ़ेगा पहले पीछे वाले को ऐसे आगे रख लिया फिर अगला पर आगे रखा फिर पीछे वाले को उठाया फिर आ भावनाओं के द्वारा अगले शरीर को पकड़ लेता है। उसके अंदर भावना आ जाती है कि इस प्रकार जैसे पाप कर्म किया है जीवन परियंत, जीवन परियंतु पसु सम्बंद, पसु परविति करते रहा है। तो मरन काल में उसके शरीर में पसु पक्षी की आकृति आजाएगी। आउनाओं के द्वारा उसी शरीर को पकड़ लेगा। और इस शरीर को छोड़ करके अगले शरीर में पसु शरीर में चले गया, पक्षी शरीर में चले गया। तिस तरह से यही जो है यह जो वासना है संसार का है यम यम वापी स्मरन भावम त्यज़त्यंते कलेवरम जिस जिसका स्मरन करता हुआ जिस जिसका संसकार धिड़ है भावना करता हुआ शरीर को छोड़ता है तम तमे वयति कोंतेय उसी को प्राप्ड करता है क्यों गोले ्ट सदा उसकी भावना से युक्तर रहा है, ऐसा ही कर्म किया है इसलिए जो वासना है, एक बार तत्ग को जान लिया तो भी वह जो है अनाधी कालिना वासना चित को विशयो में ले जाएगी मैं करता हूँ मैं भोगता हूँ ऐसा मानने को मजबूर कर देती है इसलिए निदिध्यासन करना पड़ता है निदिध्यासन करके वासनावों को हटाना पड़ता है प्रत्यक द्रिष्टिया आत्मनी निवसता तो इसलिए बारम बार प्रत्यक द्रिष्टि करके प्रत्यक द् सदा जो है विशयोसी मन को हटा करकी आत्मा में निवास करने वाला जो पुरुस है उसके निवास करते हुए सापनिया उस वासना को नश्ट कर देना चाहिए अपनेन कर देना चाहिए प्रयत्नाद बहुत प्रयत्न करकी उस वासना को मिटा देना चाहिए तेजु वासना तानवं यद वासना तानवं मुनयोत दिह मुक्तिम प्राहु हुँ तो मुनी लोग उसी को मुक्ति कहते हैं जो वासना तनु हो गई, सूक्षम हो गई, नश्ट हो गई, नश्ट प्राय हो गई कोई चीज जो है एकदम जरासा बच गया तो बोलते देखो यह तो मरा हुआ है तो मरा हुआ है समझो समापत ही समझो नश्ट प्राया ते जो वासना तनुता को प्राप्त हो गई बड़ी सूक्षम हो गई नश्ट होने के कगार पे आगे इतना जो है आत्मचिंतन निदिध्यासन किया तो मुनी लोग जो है मननसील लोग इसी को कहते है मुक्ती यही है मुक्ती कि संसार की वासना सुक्ष तनु होगे ने तो वासना अगर तनु नहीं होगी तो जीवन मुक्ती का अनुभो नहीं कर पाएगा जीवन मुक्ती नहीं जोए अनुभो नहीं कर सकता देखें वस्तुनी आत्मनी ग्यातेपी वस्तु यनी आत्मा उसको जान लेने पर विटीका में चल रहे हैं ज्यातेपी पंच कोश बिलक्षण तया ब्रह्मा भिन्न तयाच सास्तरता युक्तितस ज्यातेपी पांचो कोशो से बिलक्षन है आत्मा, अन्न में, प्राण में, मनों में, विज्ञान में, आनंद में, इन पांचो कोशो से बिलक्षन जान लिया, अलग जान लिया, फिर आत्मा कौन है, ब्रह्म से अभिन है, ब्रह्मा भिन्नत है, ब्रह्म से अभिन रूप से आत्मा को जान प्रतिबंद वासना है, टो या वासना आशे सन्सार हे तुहू जो वासना वस्टू को आत्मा को जान लेने पर भी जो वासना इस पुरुस के साधक के संसरन का संसरन का हे भोक्तृत वादी रूप संसार कारण, संसार क्या है, कर्तृत भोक्तृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृत समझ पाता मैं निसकाम निसकर्मा हूँ निसक्री हूँ ऐसा नहीं जान पाता तो दुरुच्छेद यहां बहुत द्रिड़ है मतलब इसका उच्छेद करना बड़ा कठी नहीं अनादी यहां बहुत बलवान है वाई क्यों कि देखिए क्यों बलवान है सम्यक प्रभुद्धोपी सपने त्यंतम भीत है कंचित कालम स्वपन एक मिनट एकदम स्पष्ट है कि देखिए जैसे सपन में देखा सपन में कोई बहुत डरावना द्रिश से देखा सपन में ऐसा कोई भूत आदी देखा कोई बहुत बड़ा पिसाच आदी देखा बहुत डरावना द्रिश से देखा तो शपन में अत्यांत डर गया तो डर गया तो सम्यक प्रवुद्धोबी सपने से जाग गया तो सम्यक प्रवुद्धोबी सपने अत्यांतम भीतर सपन में जो अत्यांत डरा हुआ है सपने के बाद थोड़ा एक खंडा का लगा लेजिए तो जरा जो है आपको मालूम पड़े यहीं तो मुझे ही नहीं मालूम पड़ रहा है तो आपको कहां सी मालूम पड़ेगा तो सपने अत्यांतम खंडा कारेक लगा देना स्वामी जी हाजी बोले मेरी एक किताब में यहां लिखना है अपने या अपने या प्रयत्नवत प्रयत्नात अपन वो तो स्लोक में आया ने सापने या प्रयत्नात स्लोक में तो है ने सापने या प्रयत्नात अपने या प्रयत्नात बहुत प्रयत्न करके भी उस वासना को हटाना चाहिए कैसे प्रयत्न करेंगे तो बता दिया प्रत्यक द्रिष्ट्या आतमानी निवसता सापने या प्रयत्नात इसका अर्थ मैंने कर दिया कि प्रत्यक द्रिष्टी से नहीं बहिर मुकता को छोड़ करके अंतर द्रिष्टी करते हुए आत्मा में ही जो है आत्मा का ही चिंतन करते हुए निदिध्यासन करते हुए तो आत्मनी निवसता जो आत्मनी निवस कर रहा है उस वासना को प्रैत्न करके यह निदिध्यासन करके हटाना चाहिए यह बता देखें तो यह जो वासना बहुत बलवती है इसमें द्रिश्टांत दे रहा है कि सम्यक प्रबुद्धोपी सपने कोई व्यक्ति सपन में सम्यक सप्ण में बहुत ढरावनाद्री से देखा, बहुत घबरा करके जाग गया, तो समयक प्रबुद्धोपी सप्ण अत्यांत्र भीत है, तो भी सप्ण में जो अत्यांत भैभीत हो गया था, तो तो थोड़े समहे तक निराकुलित अंता करन वाला नहीं ब्याकुलता से रहे तांता करन वाला नहीं होता तो देखो ये वासना बता रहे हैं जैसे आपने स्वप्न में बहुत डरावना दृष से देखा दृष से देख करके घवरा करके जाग गए तो थोड़े समय तक भाइभीत रहता है तो उसका देखे उसके संसकार की अनुगृति थोड़े समय तक रहती है जागरत अवस्था में ही साप देख करके भागा बात में बताया कि साप नहीं है तो भी थोड़े समय तक कापते रहता है कमपन की अनुगृति होती है अब ये जो वासना ये संसार की वासना ये तो अनादी काल से है इतने जल्दी नहीं अटेगी इसलिए आत्मा में ही प्रत्यक द्रिष्टी करके ब्रह्मणी प्रत्यक द्रिष्टी करके उसी में अंतरमुख हो करके बहर मुखत्वम नितराम दूरी कृत्या बहर मुखता को पूरी तरह से हटा करके अंतरमुखतया अंतरमुख हो करके निर्विकल्पक समाधी ना उस समाधी के द्वारा उस वासना को हटा देना ज़े अभेद ग्याने निवसता इस तरह से अभेद रूप से जो निवास कर रहा है अपने आपको परमात्मा से अभिन रूप से जान लिया निवास कर रहा है उस पुरुष के द्वारा, नितराम स्थिति मता, निवसता करें नितराम स्थिति मता, जो पूरी तरह से परमात्मा से अभिन्न रूप से अपने आपको जान लिया। प्राए होने के मतलब स्वाकारिया नाधाय कत्वम, रहा तो लेकिन कुछ करने में समर्थ नहीं है, यह कोई आदमी आपका सत्रू तो है लेकिन बहुत कमजोर है, कुछ आपका विगाड नहीं सकता, इसी तरह से वासना तनु हो गई मतलब स्वाकारिया नाधाय कत्वम, अप नश्ट प्राय हो गई वासना यद तदेव लोके सास्त्रिवा मुनेया सास्त्रार्थ मनन सीला मुक्तिम प्राहुत वासना की सुक्ष्मता तनुता को वासना नश्ट प्राय हो जाये इसी को मुनी लोग मुक्ति करते हैं। अतव भ्रह्मात्मना, क्योकि थोड़ा वो तो रहेगी, इसलिए जीवन मुक्ति ज्यान होने की बाद भी जब व्यवार करते तो थोड़ी वहत वासना है, इसलिए नस्थ तो नहीं कहे, नस्थ प्राय, वासना तानव, तनुता, बहुत सुक्षम हो गई, बहुत जो है, नस् मतलब आ प्रमादेन संस्तिती, प्रमाद से रहित्रो करके सम्यक रूप से ब्रमारूपता, कानुभव यही है मुक्ती पुरो जन्मे के पुन्य कर्मों के बल से ब्रह्म वितोपी वासनाच्य मनो नासार्थम प्रयत्नम जो है वासनाच्य मनो नास के लिए प्रयत्न करना पड़ेगा क्योंकि साधन चतुष्ट संपत्ति के बिना उसाधन नष्ट नहीं हो सकती इसलिए बहुत जो है ब्रह्म ज्यानी को भी वासना चाहे और मनुनास के लिए प्रहत्न करना चाहे मिलग सास्त्र से युक्ति सो जान लिया किन्तो वासनाओं के मात्यम से वासनाओं के प्रतिवंद होने से अनुभव नहीं कर पा रहा है इसलिए नितिजासन करना पड़ेगा तो प्रयत्ना है निरंतर समाधी रूपह निरंतर समाधी रूपी प्रयत्न जो है उसको आवस्यक है वह ब्रह्म बेता को भी आवस्यक है सास्त्र से युक्ति से जो जान लिया है उसको भी निरंतर समाधी रूपी प्रहत्न आवस्यक है तो समाधी से ही जगत की वासना है संसार की वासना है नश्ट हो जाएंगे ती उक्तम भवत यह बात कहा दी गए तो देखी अच्छे साधन चतुष्टे संपत्तिम बिना जंगमांतर सुक्रित वसाथ यह देदी यह तो हो गया चलिए आगे देखी प्रतिबंधे सती जब प्रतिबंध है तो प्रत्यक द्रिष्टि आत्मनी निवासस नहसंभवती प्रत्यक द्रिष्टि से आत्मा में निवास कैसे होगा यह बताओ जब प्रतिबंध है जिसे कोई प्रतिबंध है बीच में दीवार आ रहे तो उस पार की वस्तु कहां से दिखाई पड़ेगी कितना भी व्यक्ति की आँख तेज है अगर बीच में दीवार आ रहे कि उस पार की वस्तु को जानेगा कैसे यह बड़े जो है बड़े जो है एक बड़े कैसी जो है देखेगा तो जान कैसे पाएगा यह तो समझ में नहीं आ रहा है तो प्रतिबंधे सती प्रत्यक आत्मनी निवास ना सम्भवती तो प्रतिबंध होने पर प्रत्यक द्रिष्टी से अंतर द्रिष्टी से आत्मा में निवास तो सम्भविनी बनेगा क्योंकि प्रतिबंध आ रहा है इती तक प्रतिबंधम तन निरासो पायं चे प्रतिबंध और प्रतिबंध के निरास का करुना निधिर भगवान जो भाष्यकार भगवान है भगवान शंकराचारी ज़ conservative विस्तरेण उपदि सती विस्तार से उपदेश कर रहे हैं कि किस प्रक्या प्रतिबंध क्या है उसके निराश का उपाय क्या है आम मम हुत्यादी स्लोकों के वारा विस्तार से उपदेश कर अंग्ममेतियो भावो दे आक्छादावनात्मनी अध्यासो यंग निरस्तव निरस्तव्यो विदुशाश्वात्मनिष्थया अहं ममेतियो भावो अहंता और ममता इस प्रकार का अहं म मैं मेरा ऐसा जो भाव है मतलब अहंता और ममता ये जो धर्म मैं मेरा पना मैं पना सरीर आदी में मैं पना या मैं हूँ आंता और शरीर से संबंद जिसका हो गया उससे सरीर के संबंद योको ममता उसमें ममता रहती है ते शरीर इंद्रियादी में जो भी अनात्मा उसमें आंता ममता ये जो है यही है अध्यास यही अध्यास हो गया, धर्मी अध्यास, धर्मी अध्यास हो अन्युन्य अध्यास इसको कहते हैं, तादात्मी अध्यास कहते हैं, वही आप व्यापक आत्मरूप हो, आप चेतन हो, लेकिन मैं कहते ही सरीर क्यों आ रहा हैं, आप जब बता दिया गया है सास्त्र के आधार पे युक्तियों से भी बता दिया गया कि आप व्यापक आत्मा हो चेतन हो पुरे जगत के द्रश्टा हो जगत द्रिश्य है मिध्या है जो भी द्रिश्य है सब मिध्या है फिर मैं कहते ही शरीर का ध्यान क्यों आ रहा है ये बताईए तो यही है अध्यास दिल्ड तादात में जहां हो जाए बारंबार बताने पर भी वो तादात में जल्दी छूटता नहीं इसके लिए ही साधना करनी पड़ती है ते जो शरीर अक्षा दी देह यानी शरीर अक्षा नी इंद्रिया दी जो अनात्मा है जो की जड है इन सभी जड़ पदारों पदार्थों में अहंता ममता रूपी जो अध्यास है पद्यासोयम निरस्तव्योई सद्यास का निरास करना पड़ेगा निराकरन करना पड़ेगा उसको दूर करना पड़ेगा कैसे दूर करे भाई बोले विदुसा स्वात्मनिष्ठ या विद्वान पुरुस के द्वारा आत्मनिष्ठा को बढ़ा करकी जगत की आस्ता को छोड़ करके अंतरमुख होगा आत्मनिष्ठा बढ़ेगी इस आत्मनिष्ठा के द्वारा सरीरिंद्रियादी में आत्मनिष्ठा को पूरी तरह से निरस्ट कर देना चाहिए क्योंकि जब तक अनात्मनिष्ठ है तब तक हर जगा दुखी होता है और हर जगा दुखी होते रहेगा यह लोग भी गया पर लोग जैसे कोई आद्मी है किसी ने पाप किया तो पहली बात तो सजा मिलेगी दूसरी बात अपकिर्थी भी होती है ऐसे यहाँ पे सरीर इंद्री आदी अनात्म पदार्थों में आत्मा भिनिवेश करके ही नाना प्रकार की सांसारिक प्रवृतियों को करता है जो प्रवृतिया उसके दुख बढ़ाने का ही हेतु है हर जगह दुखी होते है रहे इस लोग में भी दुखी है पर लोग जायेगा वहाँ भी दुखी रहेगा इसलिए वाई विवेचन तो जरूरी रहता है विवेचन करके वहरागे प्राप्त करें और फिर वहरागे के बाद इस्रमणादी करके आत्मनिष्ठा को बढ़ा करके इस अध्यास का पूरी तरह से निराकरण कर दें तहनता ममताई बंधन है उसके निरास का उपाय है आत्मनिष्ठा एकदम देखे इस छोटे स्लोप में ही बता दिए ठीका में अनात्मनी देहाक्छादव अनात्मा जो शरीर इंद्री अक्छाणी इंद्रियाणी देतों कि देका मतलब सरीर आख्छाणी इंद्रिया आदीपदे ना आदीपदे सिले ना प्राण मनो बुद्धियादी प्राण मन बुद्धियादी तत्र अहम ममाईती यो भाव उन सभी में जो अहम ममई भाव है आंता ममता इत्यादी जो भाव है किसे में यो भाव कारते हैं आंता ममता जैसे मनुस्य में रहने वाला भाव क्या है मनुस्यत्वम आहम रूपी जो भाव मतलब आंता ममता आयम अध्यास यही है अध्यास इत्यारत है यही तो अध्यास है भाई आप चेतन हो तो जड़क को मैं करके क्यों गराण कर रहे हैं अध्यास विद्वान को अटाना चाहिए किसे विद्वान कहोगे तांसारिक बदार्थों को बहुत जानने वाले को विद्वान कहोगे यहां का विद्वान है स्रमन मनन वाला जो स्रमन करता है वही विद्वान है मले व्याकरण आदी न पढ़ा हो तो भी स्रवण मनन करने वाला विद्वान है अब यह सब व्याकरण न्याय आदी पढ़ने से थोड़ा सा और साहता मिल जाती है जल्दी काम हो जाता है लेकिन बराबर जो सास्तरादी स्रवन करता है मनन करता है समदलो विद्वान वही है तो ऐसे जो स्रवन मनन वता पुरु स्रेष्ठ है ना पुरुसों में जो स्रेष्ठ है विद्वान है विद्वान है पुरुसों में स्रेष्ठ है वो स्वात्मनी व्रहमाडी नितराम स्थिती रूप निदिध्यासने हटा देना चाहिए तो प्रतिबंद हो गया अहंता ममता और निरास का उपाए आत्मनिष्ठा निदिध्यासन ते बता दिए उसका प्रकार क्या है निदिध्यासन का क्या प्रकार है इसको श्लोक नमबर 270 तत प्रकारम उपधिसती निदिध्यासन के प्रकार को दिखा रहे ज्यात्वायति ज्यात्वं स्वंग प्रत्यगात्मानंग बुद्धी तत बृत्ति साख्छिडंग सोह मित्य वसद बृत्या नात्मन्यात्माति इंग जही ज्यात्वा स्वंग प्रत्यगात्वायत। चलिए देखें जास्त्र के द्वारा, युक्तियों के द्वारा और फिर निदिध्यासन करके सोहम वही मैं हूँ, इस तरह से जान करके सद बृत्या, सद बृत्य के द्वारा, सद है ब्रह्म, उस ब्रह्म विश्यक बृत्य को कहेंगे सद बृत्य यानि अखंडाकार बृत्य, उस सद बृत्य के द्वारा अनात्मन्यात्ममतिम जही, अनात आत्मा में आत्म भुध्धी को छोड़ दो परित्याग कर्दो ऍशेत अई तीस तरह से तभी जो है आनात्मा में आत्म भुध्धी हटेएगि आत्मनिष्ठा के द्वारा ही जब जान लिया खंडातार वृत्ती हो गई तो नात्मा में आत्मा मती को परित्याग कर दो जही यानि नश्ट कर दो अंदातु से बनता है देखे स्वम स्वयम को ही स्वयम कौन है बुद्धी तद वृत्ती साक्षिनम बुद्धी और बुद्धी की वृत्तियों का जो साक्षि है प्रत्यक आत्मा अनम जो की प्रत्यक आत्मा है उसको ज्यात्वा जान करके कैसे जानेगे इस तरह से इती सद बृत्या यही है सद बृत्य यह अखंडाकार बृत्य ब्रह्म विशेक बृत्य सद बृत्य क्यों कहते कालत्रे विवाधा योग के वस्त अभेद ग्यानिंग बृत्य का तो नास होगा किन्तो बृत्य का जो विशे ब्रह्म है आबाधित वस्तु है बृत्य बृत्य बले नश्ट हो जाए किन्तो बृत्य का विशे ब्रह्म बाधित नहीं होता है तो कालत रहे भी बाधायोग वस्त्व अभेद ग्यानेन तीनों कालों में जिसको बाध नहीं होता ऐसा जो परमात्मा उस बाध के आयोग के परमात्मा के साथ अभेद ग्यानेन अभेद ग्यान के द्वारा तुम यह जो अध्यास है उसको मिटा दो अनात्मानी बुद्ध्धी को मिटा दो यहनि अहंता को जही ना सया ब्रांती परंपरा हेतु त्याजने ब्रांती परंपरा का हेतु जो अध्यास का त्याग करा करते हेतों को हटा दिये तो ब्रांती भी हट जाती है कारण को तंतों को जला दिये तो पट भी जल जाएगा ब्रिक्ष की जड़ को काट दोगे तो ब्रिक्ष धरासाई हो जाएगा गिर जाएगा नीचे ऐसे ब्रांती परंपरा का हेतु है अध्यास उस अध्यास को त्याग करा करके ब्रान्ती भी हट्ज ब्रान्तिम त्याजेती ब्रान्ती का भी त्याग करवाते है यहां भगवान भाशे का लोकेती लोका नुवर्तनम त्यक्त्वा त्यक्त्वा देहा नुवर्तनम शास्त्रा अनुवर्तनं त्यक्त्वा स्वाध्यासापनयंकुरू लोका अनुवर्तनं त्यक्त्वा लोकों का अनुवर्तन छोड़ करके लोक का अनुवर्तन क्या है लोक में मेरी सब लोक प्रसंसा करें मेरी निन्दा कोई न करे इस प्रकार से मैं करूंगा सब मेरी स्तूती करेंगे कोई निन्दा करेगा ही नहीं ऐसा जो द्रिण भी निवेस है उसको कते लोकानुवर्त है अथवा दूसरा आर्थे भी किया जाता है कि सभी से जहां गए वहीं पूछ रहे भाई कैसे हो क्या कैसा चल रहा है क्या है बारम बार बिना वजय जो है लोगों को आजगल तो फोन है दिन में दसो बार जो है फोन करे भाई कैसे चल रहा है क्या है कैसे हो दिन बर ऐसा बोलते रहा ना यह लोका नुवरता लोगों को जो रहाया कैसे स्वाष्ट काईसा चल रहा है कैसे है बारं बार जो ही भोलना है लोगों को प्रसंद करने के लिए कि इसको कते लोकाम अुअ धर्थ दूसरा अर्थ नहीं बता दिये हां प्राएगा आगे निटर अगले सब्पांभी मेरे गहिए सब मेरी स्थुति करें ये लोग कानुवर्थ है और दूसरा अर्थ है कि आपका स्वास्त्र कैसा है ये कैसे है वो कैसा है आपकी बेटी कैसे है आपका बेटा कैसा है आपके पती देव कैसे है दिन भर यही पूछते रहना समी से इसलिए देखिए हम लोग सास्त्रे चिंतन में इसलिए ज़्यादा लगते हैं सुबह से लेके साम तक ब्रह्मा कार वित्ती बना ले ऐसी छमता तो प्राय करके आज के लोगों में चाये महात्मा हो तो भी नहीं कोई बिरला हो तो बात अलगे सास्त्र के अध्यान अध्यापन चिंतन में लगे रहने से क्या होता है कुझ चीजों से बच जाते है मैं तपिर वह आई अरे भाई क благ कहा हो कहा जा रहे हो कल कहा गए थे परसों कहा गए थे तुम्हारे बेटा क्या कर रहा है तुम्हारी बेटी क्या अगर दिन बर ही पुष्टे रहेगा ती जो है जो लोका नुवर्तन है इसको छोड़ करके ती अक्त्वा देहा नुवर्तन है और सरीर का यह नुवर्तन सरीर कोई सजाने हो जाने में लगे रहना बारंबार तेल लगा रहे, साबुन लगा रहे, क्रीम लगा रहे दे कानु वर्तन, दे की सेवा में लगे हुए हो तो भी ज्यान नहीं हो पाएगा लोकानु वर्तन में लगे रहो तो भी ज्यान नहीं हो पाए देहा नुवर्तन में लगे रहो तो भी ज्ञान नहीं हो पाए और सास्त्रा नुवर्तन यह पढ़लू वो पढ़लू कर्मकांड पढ़लू भक्ती सास्त्र पढ़लू साहित पढ़लू पन्यास पढ़लू यह सास्त्र का नुवर्तन सास्त्र से लेना यहां जो ज्ञान के विविगातक सास्त्र है कर्मकांडवाई पढ़ते रहना साहित पढ़ते रहना यह पढ़ते रहना यहां जो बेदानत है इसका नहीं कहिए यह तो ज्ञान का साधन हो आउपनिसत पुरुस है इसका निशेद नहीं किया जा रहा है कई लोग कहते भाई ये बहुत पढ़ते हो भाई इसका निशेद नहीं हो रहा है क्योंकि ये तो ज्ञान का साधन है अन्य का निशेद अब कोई मुमुक्चु है जैसे कोई सन्यासी हो गया अवसन्यासी होकर के फिर कर्मकांड वाला ही कि वही चलो कर्मकांडी थोड़ा सिख लेता हो कहीं जो है योगप्छेम में काम आ जाएगा वो विपरीत है इसलिए हम लोग जब पढ़ रहे थे ओमकारेश्वर में पढ़ रहा था पहले तो एक स्वामी जी बताते थे जपी तपी गपी इन तीन को विद्या नहीं आती बहुत ज़्यादा तुम जप करने लगे बहुत ज़्यादा गप्पे मारने लग गए और बहुत ज़्यादा तपस्या में ही लग गए तो भी विद्या नहीं आ पाएगे तपस्या में ही लग गए तो विद्या थोड़ी आ पाएगे तो आँ बताए जपी तपी गपी ये तीन को ये विद्या नहीं आई एक बार यहां कहलास में भी एक मात मात था था ब्याकरण पढ़ने तेक दिन जो है पाठ का समय हो गए आया नहीं मैं सोच रहा पता नहीं क्यों नहीं आया बिमार पढ़ गया क्या दूसरे दिन आया तो मतलब पढ़ने वाला कोई था नहीं ऐसे ही पढ़ता था लेकिन वो अटनी कुछी वाला नहीं था फिर मैंने का वह क्या बात है कल तुम आए नहीं क्या करूं मैं ध्यान करने लग गया तो मैंने का जब ध्यान करना था तो हमारा ध्यान क्यों खराब कर रहे हो बदा देना था ना पहले कि मैं आक नहीं आ पाऊंगा तुम तो ध्यान कर रहे हमारा ध्य तो कर्म सास्त्र में अभिनिवेश नहीं होना चाहिए कि मैं उसको पढ़ लू उसको जान लू कोई आदमी जीविका के लिए कर रहा है जैसे कोई ब्रामण है तो जीविका के लिए उसको करेगा जीविका के लिए उसको पहले से अभ्यास है वर्तन इन तीनों को छोड़ करके स्वाध्यासा पनयम कुरू अपने जो अध्यास का अध्यास जो है स्वरूप विश्यक अध्यास उत्व अध्यास को दूर कर दो देखे इसको बता रहे हैं तो उक्तम ही साधन पंचक के साधन पंचक में कहा गया है कि जन कृपा न इस्थोरियम उस्ष्यताम इसमें जो है श्लो काता है छुद व्यादिस्च चिकित्ष्यताम प्रतिदिनम भिक्छो सदम भुज्यताम स्वात्वन्नम नतुवायाच्यताम विधिवसाद प्राप्तेन संतुष्यताम सीतोष नादी विशायताम नतुष्यताम वाक्यम समुच्यार्यताम बहुद आसेन्यम अभिष्यताम जनकृपा नैस्ठोर्यम उत्ष्रिज्यताम तेकि साधन पंचक में चौथाश लोग है छुद ब्याधिस्च चिकित्चताम छुदा भी एक ब्याधि है उसका चिकित्चा करो अधिस्चताम विधिवसात प्रापटेन संतुष्यताम विधी से विधान प्रारप्जकी बलसे जो मिल जाए उसी में संतुष्च हो जाओ सीतोस नादी विशाहियतां सीतोस नादी को सहन कर लो ना तू बृता वाक्यम समुच्यारे तां ब्यारतवा केरे वड़ी ठंडी है वड़ी गर्मी है ऐसे कैसे रापाऊंगा कैसे होबा कैसे काम चलेगा आल तू बाते मत बोलो आओ दासिन्यम अभिश्यतां उदासिन्ता रखो जन क्रिपा नैस्ठूरियम ना तो किसी को पर क्रिपा की अनकिती ना तो किसी को पर निष्ठूरता दोनों ही मत करो आगी बहुत ज़्यादा मै क्रिपा कर तू इनका कल्यान हो जाए उनको लड़का हो जाए उनको संपती हो जाए एस सब चकर में भी सण्याशी को नहीं पढ़ना चाहिए क्योंकि एस सब चकर में तो सिद्धी वाला व्यक्ति करेगा सन्यासी तैसे ही जो है नारायन नाम सुनाएगा इसी से ही लोगों का कल्यान होता है सन्यासी नारायन हरे बोले लोगों को उसी से लोगों का कल्यान हो जाता है सुनने वाले को सुब होता है कल्यान मतलब सुब होगा इसलिए आँ का दिये जन कृपा ना इस्ठूरियं कि कृपा करू सब का कल्यान कर दो सब को मैं सुखी बना दू ये भावना रखेगा तो फिर वो कभी पहुच नहीं पाएगा निस्ठूरता किसी से निस्ठूरता भी न करें दोनों को उस्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् कोई वाद भी बाद भी मत करो दे में हम बुद्धी को छोड़ो इती चा ते भी साधन पंचक में कहा गया है तो लोका नुवर्तन और देहा नुवर्तन दोनों को छोड़ करके शरीर में इमाई बुद्धी करके शरीर का उसन में लगे रहो यह भी ठीक नहीं सास्त्रा नुवर्तन सास्त्रा नुवर्तन क्या है देखो यहां बता रहे एक्दम स्पष्ट रूप से जान लेना चाहिए कि सास्त्रा नुवर्तन यानि किस सास्त्र का निशेद कर रहे है यह बाद देखे सास्त्रा नुवर्तनम नामं मोक्ष प्रयोजक ग्रंथ परिसीलनम बिना इतर ग्रंथा धेना दिकम मोक्ष का जो प्रयोजक ग्रंथ है वेदान्त सास्त्रा दी और प्रक्रन ग्रंथा दी इनका परिसीलन यानी विचार को छोड़ करके परिसीलनम बिना इनके विचार के बिना इतर ग्रंथा धेना दिकम कि कर्म सास्त्रों कर द्यान कर लो उपन्यास पढ़ लो ये पढ़ लो पढ़ लो ये जो है यही है सास्त्रान वर्तन ये अभी बहुत बड़ा बिग्न पढ़ द्रिडतर कर्मों को आशु यानि बड़ी जल्दी छोड़ दो इत्ती उपदेशा नुशारेण सास्त्र पदम कर्म सास्त्र परम या सास्त्र अनुवर्तन में सास्त्र पद का अर्थलन कर्म सास्त्र कर्म सास्त्र का अनुवर्तन छोड़ दो क्योंकि आप मुभुख्चु हो कर्म सास्त्र का अनुवर्तन नहीं करना चाहिए तत्रयम त्यक्त्वा इन तीनों को छोड़ करके स्वाध्यासा पनयम कुरू अपने अध्यास को दूर करो हटाओ आंताम ममताम चन ना सया आंताम ममता को विनस्ट कर दो अध्यास को अटा करके आंताम ममता को ब्रांती को दूर करो नस्ट करो इस तरह से तीन जो है वासना है लोक वासना, सास्त्र वासना, देह वासना इससे जो भी बड़ा भीगन पड़ता है इसको छोड़ना पड़ता है देखो तत कुत लोका नुवर्तन क्यों करता है क्योंकि लोक वासना है देहा नुवर्तन क्यों करता है क्योंकि देह वासना है सास्त्रा नुवर्तन क्यों करता है सास्त्र वासना है जिसकी जैसी वासना है उसका वैसा ही ब्यवहार होता है वासना के अंसर ब्यवहार का इसलिए लोका नुवर्तन इत्यादी का कारण जो इन सब की वासनाई है उनको पहले छोड़ो इसलिए इत्तत कुता इत्यता लोक वासनाई आई थी ठीका में देखियें लोक वासनाई आजन तो हो शास्त्र वासनाई आपिच देह वासनाई आज्यानंग यथा वन्ने वजायते लोक वासन या जन्तो जन्तु जो प्राणी है लोक वासना से लोक वासना उससे लोक वर लोक अनुवर्तन करेगा लोक मेरी निंदा न करे प्रसंसाई करे ऐसा मैं काले करूंगा लोक वासना से लोक वासना से लोक वासना से लोक वासना से जन्तों को प्राणी को दूसरी सास्त्र वासना ये पढ़लू वो पढ़लू और तिसरी देह वासना शरीर मेरा जो है हमेशा जवान बना रहे है शरीर कोई जो है सजाने सवारने में लगे है इन तीनो वासनाओं के द्वारा यथावद ज्ञानम नय वजायते यथार्थ ज्ञान नहीं हो पाता यथार्थ ज्ञान के प्रतिबंध खए तीनो वासनाओं तो इस तीनो वासनाओं से सरीरादी में मैं बुद्धी बनी रहती इसलिए उदारन आया न कि एक बार वो जब सीता माता का वियोग हो गया भगवान राम जी जंगल में ही विलाप कर रहे है तो दर से जो है उन्होंने तो वहाँ से मतलब वो विलाप कर रहे है भगवान राम जी और सीव पारवती तब ही वहाँ से जा रहे है तो सीव जी और पारवती जी तो शिव जी ने जो है घभवान राम जी विलाब करें उनको देख करके नमस्कार किया ए भगवान आप ही सचिदानंद हो परवती माता जी को देख करके बढ़ाय और हो भांग खा रखा है क lying तक किया सिव जी ने वो बताओ पत्नी के वियोग में विलाब कर रहे अब वो ले सचिदा अनंद भगवान को प्रणाम जो बताओ पत्नी के वियोग में विलाप कर रहा है वो सचिदा अनंद कैसे हो सकता है क्या सिउजियाद ज्यादा भांग खाली है क्या तो उन्हें परिक्षा लेने के लिए माता जी चली गए तो आँ भगवान में देखो अपनी सचिदा अनंद रूपता मतलब व्यवहार के लिए लिला के लिए कर रहे तो उन्हें ने अपना जो है वो दिखाया यह सब बाते आती है कहीं अन्यत्र करन्त भरंतों में तो मतलब क्या है कि तीन प्रकार की वासनाओं से व्यक्ति को सरीराधी में ही मैबुद्धी यह सम होता है इसले तीन वासनाओं को के माध्यम से ही यथा वत ग्यानम नयव जायते यथा अर्थ ग्यान नहीं हो पाता तीका में देखे इसका सर्वेजना यथा मामननिंदंती यथा स्तुवंती तथयव सर्वदाचरिश्यामी सभी लोग जिस प्रकार से मेरी निंदा न करें सदा मेरी स्तुती करें जिस प्रकार से मेरी स्तुती ही करें तथयव सर्वदाचरिश्यामी ऐसा ही मैं आचरण करूंगा इसाब मेरी वाह वाह करने लगी इती अभिनिवेश लोक वासना इसे अभिनिवेश को कहते हैं लोक वासना यह वासना अत्यंतम प्रतिबंदिका पाली बात तो यह वासना अत्यंत प्रतिबंदक है और दूसरी बात ऐसा होई नहीं सकता कि कोई आदमी आपकी निंदा न करे तथा के नापी स्थातु मसक्यत्वात बोला ऐसा तो कोई स्थित होई नहीं सकता कि उसकी कोई निंदा न करे भगवान आये उनको भी निंदा जहलने पड़ी भगवान स्री कृष्ण को सिसुपाल ने कितनी गाली दिया बहुत गाली दिया अब बताओ ऐसा कोई जब भगवान कोई गाली खाने को मिल रहा है तो संसारी को तो खाने को मिलेगा ही जीव को इसलिए ऐसा कोई होई नहीं सकता कि किसी को सदा लोग स्तुती ही करें, इसलिए निंदा स्तुती की विचार को छोड़ करके सदा अपने हित का ही आचरन करना चाहिए, पारमार्थिक हित किस प्रकार से हो, इसके विशय में ही व्यत्ति को बुद्धी लगानी चाहिए, इसका मतलब यह नहीं करें, कुछ पाप कर करें, पाप कर्म करोगे तो यह तो जानी नहीं पाओ कि ज्ञान क्या दूर की बात है, पाप करने को नहीं करें, मतलब वो चिंतन मत करो कि लोग मेरी सब लोग मेरी प्रसंता करें, सब कोई मेरी निंदा न करें, उधर जो वो सब चिंतन करते रहें, दूसरे खुश करने मे अपना काम बिगड़ जाए इदान्तु जीवन मुक्ती विबेके ये बात जीवन मुक्ती विबेक में विस्तार से बताए वासनाग छै प्रकरने वासनाग छै प्रकरने में बिद्यारन्य गुरुचरणे विस्तरेन उपदित만 विद्यारण्य स्वामी जी ने गुरुष चरण ने बहुत विस्तार से उपदन किया है क्या उपदन किया है को लोकम आराध है इतुम समर्थ है लोको कौन आराध ना कर सकता है लोको कौन खुस कर सकता है बताओ सभी लोगों को खुश कर दे ऐसा कौन सा व्यक्ति है बताई इसलिए एक श्लोक भिवादिये विद्यते नखलू कस्चिद उपाया ऐसा कोई उपाय नहीं है सर्व लोग परितोस करो या सभी प्राडियों को परितुष्ट कर दे इसलिए सर्वथा स्वाहितम आचरणियम सदा अपने हित का ही आचरण करना चाहिए किम करिश्यती जनों बहुत जल्प बहुत जल्पने वाले बहुत जल्प करने वाले लोग क्या कर लेंगे सब अपना हित का आचरण करू इसलिए ऐसा कोई उपाय नहीं है खुश करगे इती आगे कल करेंगे ओं पूडमद पूडमिदं पूडमुदच्यते उनस्य पूडमादाय पूडमेवा वशिष्यते ओं शांती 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 शंकरं शंकराचार्यं केशवं बादरायनं शूत्र वाश्य गृतव वंदे वगवंतव पुना कुना इश्वरो गुरुरात्मेती मुर्ति वेद विभागिने व्योमवल व्याप्तदे आय दक्षिना मूर्थै नमा ओं शांती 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 ही